तो देखो, 9 का पावर 3 by 2 है, तो बच्चा हम जो 9 है उसको लिख सकते हैं 3 का स्कॉरर, पोलो लिख सकते हैं कि नहीं, इसमें किसी को कोई आपति हो तो बताओ, 9 को हम 3 का स्कॉर लिख सकते हैं, तो बहिया ये चाचा जो उपर चुरकी पर बैठे थे, ये तो कोई जाएंगे नहीं, ये 3 एपांटू ऐसा ही रहेंगे, और मैंने ये भी बताया था आपस में क्या होता है, घातों घातों का गुड़ा हो जाता है, तो ये 3 इंटू इसकी ज और लाश्ट में अगर हम बोलें तो 27 आएगा, तब को समझ में आया, ललित मिस्रा आया समझ में, चलो जल्दी से आप लोग इसे नोट करो, फटा फटा आगे बढ़ते हैं, रखें फिर इसको, रखें, हटाएं, आप सभी जितने भी बच्चे जुड़े हो, फटा फटा वाटसाप पे सेयर करके आओ, नहीं तो कलास चलेगी, नहीं जान लो, हम नहीं पढ़ाएंगे, अभी 100 बच्चे नहीं हुए है, फटा फट सेयर करके आओ, ऐसे मज़ा नहीं आ रही, मज़ा नहीं आ रही, जान लो, क्योंकि आप लोग कलास को ना लाइक कर रहे हो, ना सेयर कर रहे हो, ऐसे हम कब तक पढ़ाएंगे, फिर ज्यादा देर तक नहीं पढ़ाएंगे, बच्चा, तुरंत फटा फट फट लाइक करो, ये कहना न पढ़े, आप लोगों के भी कु तू अपान फाइव, दो बटा पाँच, इसका उत्तर कितना आएगा, कोई बताये, जरा सोच के फटा फट, अंसु यादो, भई सभी जल्दी से बच्चे देखो, यार यहाँ पे कहना और टाइम बेस्ट करना बिल्कुल अच्छा नहीं है, आप सभी जितने भी साथी फेस्बुक पे, ट्विटर, इंस्टागराम, जहां जो भी आप चलाते हो, वहाँ पे भेज दो, सेर कर दो, जितने ज़्यादा बच्चे जूड़ेंगे, उतनी बेहतरीन कलास चलेगी, हमारा भी दिल करेगा अंदर से पढ़ाने का कि मैं आपको पढ़ाऊं, हां, समझ र नहीं किये, फटा-फट सेर करके आए, गनेश बर्मा बोल रहे है, सर, इससे पहले यूटूब पर पढ़ी कलास देख ले, हां, बिल्कुल, अगर इसके पहले की कलास देख लोगे, तो और अच्छी बात है, नहीं देखोगे, तो फिर कोई बात नहीं है, हां, जल्दी करो बहिया, देखो, मैं रुका हूँ कि सभी सेर करके आओ, सो के ऊपर करो, जल्दी दिमाख मेरा खराब होगा ना, तो मैं बंद करके चला जाओंगा, अभी तुरंट जान लो, हंड्रेड के ऊपर अभी नहीं जा रहे बच्छे, नहीं पढ़ना चाहते तो मैं क्यों पढ़ा पाउडी नहीं देना तुम्हें, चलो, इसका 32 का पावर 2 अपान 5, अब यहां पर आप लोग समझो, 32, 32 को हम लिख सकते हैं, बच्चों, दो का घात के रूप में लिख सकते हैं, 32 को हम दो का घात 5 लिख सकते हैं, कि नहीं पहले यह बताओ, मुझे, जल्दी से हर कोई बत 32 का आप से फैक्टर करनी को बोलूँ, आप लोग कर लोगे बड़े प्यार से, देखो, यह 2 से काटोगे 16 आएगा, फिर 2 से काटोगे 8 आएगा, फिर 4 आएगा, फिर 2 आएगा, और फिर 1 आएगा, इस तरह से अगर आप देखो, तो इसके 5 फैक्टर हो रहे हैं, 2-2 के यह इधर अलग है, ठीक है, इसमें किसी को कोई confusion नहीं होनी चाहिए, यह question अलग था, यह अलग है, तो बच्चा जब इसको हम 2 का घात 5, 32 को लिख सकते हैं, तो यह इसके बहरे 2 बटा 5 भी तो लगा था ना, या फिर इसको ऐसे लिख लो, ज्यादा सुन्दर लगेगा, य 35 की जगा पर मैंने इसको लिखा है, यह 2 बटा 5 ऐसे लिख लिख लिए, तो आपको समझ में आया ना बच्चा, देखो, आप लोग सेयर करो ना, तो 500,000 बच्चे भी चुड़ जाएंगे, मुझे पता है, देखो 75 का दूना बच्चे हो गए ना, 1.500 हो गए तुरन, लेकि अब यह 2 का घात, यह 5 और कोश्टा खोल दो, यह 2 बटा 5 इसके साथ में आ जायागा ऐसे, 5 से 5 कट गया, तो भई यह 2 का घात, 2 का मतलब क्या होता, 4, इस तरह से आपका 4 क्या हो गया, आंसर हो गया, तब को समझ में आया ना, तुरंत लिखते चलो, आप देख रहें, कला खटड़े को टेस्ट होगा, इस बात को अपने दिमाग में जेहन में बसा लेना, क्योंकि पढ़ लिखके आना, नहीं बहुत मार पड़ेगी सनिवार को, सूरज, समझ में आ रहा है, नरेश रोट, मानवी सिंग, ललित कुमार, सब को आ रहा है न बच्चा, तो चलो फिर, फर्स्ट एंड सिकेंड पार्ट होगे, आपका कुश्चन नमबर दूसरा, एक्सरसाइज 1.6, तो थर्ड पार्ट पे आ जाओ, देखिए आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, पिल्कुल इमानदारी से पढ़ना है, मैत में हम गारंटी लेते हैं, आप टाप करोगे, अगला है बच्चा, इसका देखो क्या करेंगे, पुछ बताया है, आनंद, जेके लाइट बैचा का है, दात निकाल रहे हो, पंजन उंजन कर लिया करो, कभी कभी दूल लिया करो, तो सोला को हम लिख सकते हैं, बच्चा 2 की घा चार, बच्चा 2 की घा चार, लिख सकते हैं, आपे एज दूना चार, पर बच्चा, तो ये कोश्ठक के बाहर 3 बटा 4 यह हो जाएगा दो की घाट 4 गुड़ा ये 3 बटा 4 4 से 4 कट गया दो का घाट 3 पराबर 2 दुना 4 दुना 8 इसका सही आंसर किसी ने बताया भाई कपिल ने बताया है पूजा दंगी ने बताया है सूरज सरोज अभिसेख सिवम सुमित पाल औ और बंबं सर्मा जस्बिंदर सिंग यह सभी नाम है इतने इतने खतरनाक खतरनाक नाम है जो मैं बोल रहा हूं चलो तो प्रिये बच्चों आप में से जो भी नए नए बच्चे जुड़े हैं वो चैनल को तुरन सब्सक्राइब करके और इस कलास को लाइक कर दें कि आपक ठीक है और मैं सामने से अगल बगल होता हूं तो आप स्क्रीन साट लेलो इस्क्रीन साट लेलो स्टाफट अलो सिंथा ना बताईए क्या समस्या अका तो ठीक है अब इनतार करिया आप रात 8 बज़े फोन करेंगा ठीक है तो हो गया इतना चलिये देखिए इसी में मुझे बहुत कुछ अर्जेस्टमेंट करना पड़ता है मिटाओं तंकेद बच्चा कमेंट आ रहा बेटा तुम्हारा कमेंट आ रहा है इसको लिखो ये बता इसका चौथा पार्ट कर लोगे सभी बच्चे एक सूर में जबाब दो क्या ये कुश्चन आपकी किताब में मिल रहा है बोलो हाँ या नहीं क्या ये कुश्चन आपकी किताब में मिल रहा है अगर नहीं मिल रहा है तो मैं उसकी भी दवाई बता रहा हूँ तुम्हें टेंसन मत लेना एक भी परकार का कोई भी बोर्ड है चाहे आप यंपी से हो यूपी से हो जहरकंड से हो बिहार से हो केरल करनाटक मद्धेपरदेश कहीं से भी हो लेकिन इंडिया से होने चाहिए ठीक है पूरे देश के बच्चे इसको पढ़ते हैं सब के बुक में मिलता है यह क्योंकि जो नाइंध का किताब में नहीं मिल रहा है वह क्या करेंगे मैं उनके बारे में बात करूंगा पहले आप अगला लिख लो तब किताब में नहीं मिल रहा है मैं उनके बारे में बताऊंगा भी सुनो देखो बच्चा सुनो तुम सुनो इधर इसको लिखो पहले इसका अंसर कितना आएगा माइनस वान अपान थ्री देखो एक चीज चाहे माइनस वान अपान थ्री लिखो तुम और चाहे ऐसे लिखो ऐसे दोनों का मतलब एक है होता है लेकिन कभी भूल से भी इसको ऐसे मत लिखना इन दोनों का मतलब एक है चाहिए इसके सामने माइनफ लगाओ चाहिए इसके खोपड़ी पे लगाओ लेकिन अगर नीचे लगा दोगे तो फिर वो अलग हो गया ठीक है समझ रहो ना तो बच्चा जिनकी किताब में ने मिल रहा है उनको यह समझ के चलना है कि संख्या पद्धती एक ही है, नियम एक ही है, कंसेप्ट एक ही है, कलाफ नाइन्थ में नंबर सिस्टम सब के किताब में है, घातां का नियम हो ही है, तो अगर आप इसको सब को सीख जाओगे, और माल अपना कुश्चन खुद से कर लोगे, जैसे उधारन के लिए मैं बताऊं, हमारी NCRT में 16 का घात 3 बटा 4 है, अब तुम्हारी किताब में मालो 64 का घात इसमें 5 बटा 8 है, तो क्या तुम नहीं कर पाओगे, बोलो, भया अगर नियम ये तुम सीख गयो कैसे हुआ था, तो आगे बढ़ें, सबको समझ में आ रहा भई, विसाल कुमार प्रजापती, तो देखो बच्चा, इसकी घात जो है, वो माइनस में लगी है, बावू, क्या लगी है, माइनस में लगी है, माइनस वाले के बारे में मैंने आपको पहले बताया था, माइनस घात कब होती है, दे बताया, बोलो बताया था कि नहीं सभी बच्चे बताओ, जो बच्चे कलास देखें, उनको मालूम है, जो नहीं देखें, ललू लाल भी आए हैं, इसे ताक रहे हैं, उनकी तो बाती अलग है, यह माने बताया था, अगर माइनस में कहीं घात लगी है, इसका मतलब वो अब समझो यह घातांक का नियम है बच्चा, ठीक है, क्या है यह घातांक का नियम है भाई, पांडे जी आ रहा समझ में, काजल कुमारी, कमलेस, सबको समझ में आ रहा ना, चलो देखो, अगर तुम यह कहानी सीख गए हो, तब मुसीबत कौन सी है, मुसीबत तो कोई होनी ने चाहिए फिर ददा, हां, अरे मुह दूल के बैटो माची लग रही कुछ लोगों के मुह में, हां, मुह दूल के बैटा करो साब सफाई से तो समझ में आयागा, इसे नहीं, चलने आगे बढ़े, देखो समझो, अच्छा, इसमें से कौन-कौन आज नहाया नहीं है, हम, इमांदारी से बताना, जब से करोना आ गया न, तुम लोग को बड़ी मजा है, इसको क्या होगा पांच की घाट, तीन, एक बात बताओ, एक सो पचीस को हम पांच का घाट तीन लिख सकते हैं कि नहीं, पोलो लिख सकते हैं कि नहीं संकेत कुमार मुझे लग रहा नहीं नहाया बहुत मुव बना रहा है इसको लिख सकते हैं न लिख सकते हैं पांच का घात तीन न तो भाईया देखो यहां पे पांच का घात अगर इसको तीन लिख सकते हैं तो हम यहां भी तो लिख सकते हैं का वहीं बगले में लिख सकते थे का, तो बच्चा ये तो मैं ऐसे लिख दिया, इसके अलामा जो इसकी घात लगी है, माइनस वन अपान थरी, इसको ऐसे रहने दो, इसको ऐसे रहने तो कुछ मत करो, बिल्कुल मत छेड़ो इसको, अब नीचे बढ़ो, दिरे दिरे खिसकते र समझते रहो बच्चा, अब ये पांच का घात जो तीन था, ये गुड़ा में है, माइनस का वन अपान थरी, यहां से तुम समझो, ये तीन से तीन कट गया, खतम हो गया, तो पांच का घात माइनस का एक है, अब देखो बच्चा, अगर सिर्फ पांच की घात एक होता, तो हम इसका उत्तर पांच लिख सकते तो इसमें कुछ नहीं करते लेकिन यहां पर तुम्हें समझने लायक है अगर चिन यहां पर माइनस बचा है तब तुम इसको ऐसे आसानी से नहीं छोड़ सकते हो अंबो नहीं है इसको छोड़ना असानी से तो बच्चा हो अगर यह माइनस लगा है राजा तो इसका मतलब यह है आगे देखो यह एक बटा पांच है बस अरे करें खो पड़ी अप घात लगा दो तब फरक नहीं पढ़ने वाला है तो चाहे तुम एक बटा पांच लिखो च मिला लो मिल रहा है ना मैं आगे से हट जा रहा हूं छापो फटा फट इसक्रीन साट ले लो चाहे छाप लो मैं आगे से बगल हो गया हूं कुछ सिकेंड के लिए बच्चा जल्दी करो इतने भी हमारे नए खिलाड़ी जूड़े हैं वो जान ले यह प्रोग्राम सामकु साथ से आठ के बीच लाइव होता है रोज याद रख रहे हैं बाद में नहीं पढ़ पाओगे बटा साथ वज़े से आठ बज़े के बीच तुम्हें जूड़ना ही होगा और हाँ जूडने के बाद तुम्हारा काम है कि सेशन को लाइक करना और चैनल सब्सक्राइब करोगे एकर दिन वोगा दादानी रोज करो एक के दिन होगा हां कलास रोज लाइक करोगे शेर रोज करोगे सब्सक्राइब सिर्ब एक रोज करोगे जिस दिन आए हो चलो अगले कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं विसाल सिंग समझ में आ रहा बेटा कुछ तुमें कुछ गुजार आकना गुजार रहा है चलो इसको मिटाता हूं फिर अब यह बताओ इसमें कोई और पार्ट बचा है क्या है वह दिल्ली से हैं चाहे वह महाराष्ट्रा से हैं अंपी से हैं मुंबई से हैं मतलब कहीं से भी हैं उनके बुक में कुष्चन सेम टू सेम है हमारे जो हिंदी मेडियम वाले हैं उनमें ल एक फाइंड दा बैलू इतना ही अंतर है बिटा कुष्ट्र एसे ही है उसमें लिखा एमान ग्यात की जिए उसमें लिखा पाहिंड बैलू पस सारी अलू बैलू एसे लगाना है करना सब वही है चलो इंगलिज मीडियम हिंदी मीडियम सब का वही है लाला राम चौधरी ऐ ऐसा कैसे हो सकता है कि चौधरी का कमेंट ना आए तो कलास का कोई मतलब ही नहीं है अब तीसरे कुष्चन पर चलो सभी किताब पहले पढ़ो कुष्चन पढ़ो चलो एक-एक थपढ़ मारेंगे जान लो पढ़ो देखो कुष्चन जितनी बार पढ़ोगे उतने समझ में आएगा कुछ ऐसे नलायक होते हैं जब हम पढ़ाते थे रोड रोज ही बोलते हैं अब सब यादें आती हैं क्योंकि आनलाइन चल रहा है आप लाइन बंद हो गया हाथ चुर चुराता रहता एक को मुक्का मारने को हैंना तो क्या होता था जब पढ़ाते थे न तो दो लड़का दो पढ़ने वाला है वो तो अगया कुष्चन होने के बाद तुरंथ पढ़ता थे अज़整 नहीं वह तो गुरू जी फिर पर चापेंगे तब तल्सकों 30 हो गया इस च्हूर बद्द कॉछ्ट आक्टिबिट इका कह रहा भाई दुई का घहात दुई वटा तीन तू का पावर है हथवे समीटाव एक पड़े का इसके एकदम खोपड़ी पे है याद रखना चुरकी को पर लेकिन थोड़ा कम अच्छा लग रहा है न ऐसे नहीं लिखा जाता बाप बेटा बराबर नहीं बाप का आकार बड़ा होना चाहिए बेटा छोटा होना चाहिए देखो समझो कैसे तो का घात क्या बच्चा दूई बटा तीन तो तुम घात को छोटा लिखो गे थोड़ा यह नहीं कि दूई अगर यह तना बड़ा है तो घात को इतना बड़ा लिखो नहीं इंटू प्रू का पावर वन अपान फाइब ऐसे हैं इसका आंसर कोई बताएगा क्या मुझे पूनम सिंग निव इस्टूटेंट हैं बिल्कुल आप पुराने हो जाएंगे कल से आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और साम साथ बजे लाइब आईए तेली लाइब आईए बिल्कुल कलास छोड़ना नहीं किसी दिन नहीं बहुत मार पड़ेगी कटाड़े को टेस्ट होगा अरे मार नहीं पड़ेगी डराओ नहीं आफ लाइन तो आओगे नहीं तुम लोग अब कोई दिल्ली से है कोई बिहार से है तो हम वहां मारने थोड़ी आएंगे तुम्हें पड़ो चायना पड़ो जाओ अपना बला करने हां तो ये बात है तो देखो अगर इमांदारी से पड़ोगे भाई नाम होगा क्योंकि हम लोग नाइंध में हैं अगर टेंध में पड़ रहे न तो बहुत सारी उमीदे हैं घरवालों की माबाब की और उसकी उसकी न तो उस पे हम लोगों को क्या करना है खरा उतरना है इसका कोई उत्तर बताएगा कम लेस हम अच्छे लग रहे हैं चलिए बहुत बहुत थैंक्यू कम से कम किसी को तो अच्छे लगे वह से जिंदगी में हम किसी को अच्छे लगते नहीं है आज ही लग रहे हैं आपको पहली बार देखो कुष्चन कौन सा ही है मुझे देखने कोई जायेगा नहीं च्छटवा कुष्चन है नि तिसरा है, तो बच्छा जब आधार बराबर होता है बिटा मैंने आपको एक नियम बताया था फिर से उसे याद करो कि जब एक अपावरین हो इन्टू एक पावर यन हो तो मैंने बताया था क्या बच्चा गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है तो बच्चा ये यम प्लस यन हो जाता है बोलो बताया था कि नहीं अगर आधार समान है घातें अलग-अलग हैं तो गुड़ा करने पे घाते जुड़ जाती हैं एक नया प्रोड़क्ट लांच करती हैं समझ रहे हो ना सभी देखो चलो इसमें भी क्या होगा गुड़ा करने पे घाते आपस में जुड़ जाएंगी ठीक है? घाते आपस में जूड जाएंगी बच्चा अफलाइन कलास फ्री में नहीं होती बेटा अफलाइन कलास का बहुत महेंगा चार्ज है आनलाइन में पढ़ो तुम फ्री ठीक है तो दो का घात यह हो जाएगा दूई बटा तीन और प्लस एक बटा पांच चलो समझो आगे अब इसको जोड़ो पांच दूणा दस तीन एकम तीन तो यह दूई का घात कितना हो जायागा भाई दस प्लस तीन और तीन पचे यह पंदरा समझ रहो न आप जिनको भिन हल करनी नहीं आती उनके बगवानी मालिक है उन्हों तो मैं क्या बताऊं वो नहीं कर पाएंगे यह तेरा बटा पंदरा यह उत्तर आएगा रोका घात तेरा बटा पंदरा पूजा आरा समझ में साइंस की कलास तो भईया कल से मैंने रख दिया है पंदरा तारीक से सुबा साथ बजे अब भगवान से बिंती करो कि मैं सुबा छे बजे उठ जाऊं सोके सब तो साथ बजे आपकी कलास चलेगी मेरा दिल बहुत धड़क रहा आच कि कल अगर मैं दस बजे सोके उठा तो बच्चे मुझे बहुत घरी आएंगे समझ रहो ना आज हम जल्दी सो जाएंगे वैसे 12 बजे तक सो जाएंगे तो उठ जाएंगे देखो यार रात में अगर सोने में मालो तीन चार बज़ गया तो आदमी कितना बज़े उठेगा सोचो जितना टाइम उठना उठना तो सो रहें तो उठेंगे तो आनि तुम यह मत सोचना कि हम भी आठी बज़े सो जाते हैं तुम्हारे जैसे 10 बज़े उठते हैं हम सुबा सोते हैं चार बज़े तब आठ बज़े उठते हैं हां चलो कल से चलेगा, कल से कल से चलेगा, पकाच चलेगा मैंने प्रॉमिस किया तह हम सोएंगे ही, हम बहुत कराब आदमी है, अगर सुबह जल्दी उठना है, मुझे लग रहा है कि हम नहीं उठपाएंगे न, तौह हम लेटते ही न ही, समझे रहो न, लेटेंगे ही कि इंटरनेट पूर है वाहिर फान अंसारी बोल रहें बेटा पूर है तो का करें मिटाय हो गया कहानी खतम ना अगला चलो देखो इसको बात में देखते रहना इधर साइडल बढ़ो वैसे बीचों बीच में लिखें तो अच्छा रहेगा दो लाइन में लिखना ठीक नहीं एक बात बताओ सभी को समझ में आ रहा है बोलो यस जिनको नहीं आ रहा है वो नो लिख के कमेंट करें तो मुझे पता चले किसको आ रहा है सबको आ रहा है देखो जो बीच में जुड़े हैं कल कलास नहीं देखे हैं उनकी तो हमारी कोई गारंटी नहीं है तार जो डेली देखेंगे, उनकी हमारी Guarantee होगी और जो बीचबीच में जुड़ेंगे ऐसे महमान की तरह उनकी कोई Guarantee नहीं हो पढ़ते हैं रोज पढ़ो ठीक है डेली पढ़ो डेली अगला गूस्च न आप मुझे answer तो फिर हम आपको बताएंगे थोड़ा सा रूप जाओ एक सिकंड रुक जा दादा एक सिकंड रुक जा थोड़ा सा रुक जा भई थोड़ा सा रुक जाओ अगला क्या है आप लोग इसका answer मुझे बताओगे तब हम कुछ बताएंगे तुम्हें चलो एक बटा तीन सिकेंड पार्ट है कि क्या कह रहा है और इसका पावर है वन अपान थिरी का पावर थ्री कुश्चन ध्यान से देखो बेटा अगर पढ़ना है तब और बहरे से इसकी घाट लगी है साथ इसको कितने बच्चे कर लेंगे सबी बच्चे एक बढ़ कोशिस करके देखो अपनी तरफ से कर लोगे की नहीं हाँ जल्दी देखो फटा-फट चलो जल्दी करो जल्दी करो फटा-फट जल्दी करो जल्दी करो जल्दी जल्दी फटा फट बताओ कितना आएगा कि इतना आएगा कोई कर लेगा देखिए मैं बताता हूं यहां पर समझो देखो अगर आप लोग कोशिस नहीं करोगे चनर हें देखो समझो यहां पर इतना आएगा है कि बहुत से बता रहें जैसे संकेद इतना आप कि मतलब नहीं आ रहा है या फिर हम नहीं कर पाएंगे कोशिस करो आप लोग ओच करा थिकें अगर कोशिस नहीं करोगे तो कुछ होने वाला है painting देखो मैं बताता हूँ, एक मिनिट जड़ा सोचो, इसको करना कितना आसान है, बेरी सिम्पल सा है, बेरी सिम्पल सा है, इसका अंसर जो नहीं बताएगा ना, बहुत बड़े गते हो तुम लोग, एक बार कोसिस करके तो देखो ना, चलो फटा फट बताओ, जल्दी करो, जल झरइवार जब तुम्हें मने बताया था आगर 1 एक अपावर यम है यह मने तुम्हें बताया था तो घातांका का नियम होता है कि ये माइनस यम हो जाता है तभी बोलो हाँ ये होता है होता है ना तब दादा जब ये जानते हो तुम तो इनको करने में कौन हैरानी है इनको भी तो हम ऐसे कर सकते हैं वन अपान अरे यह अपान हटाओ इसको साइड में करो इसको साइड में करो तो इसको हम फाइनल में तीन का घाट माईनस तीन लिक सकते हैं मतलब यह भिनन खतम हो जाएगी यह फ्रेक्शन खतम हो जाएगा उसके बाद जो ऊपर इसके साथ लगा खोपड़ी पर उसको वैसे रहने दो अब गुड़ा कर लेंगी घात घात का तो तीन का घात माइन से कईस हो जाएगा पस यही तो उत्तर हो जाएगा ना अब इसमें कौन सी आफ़त है तुम लोगों को बोलो समझ में आया देखिए अगर आप कांसेप्ट समझ के चलोगे यह इसका रूल है में यह घातां के नियम का क्या है सूत्र है अगर कोई भी फ्रेक्शन रूप में ऐसे नंबर दिया है मतलब पूर्ण संख्या है उसकी घात कुछ भी लगी है अगर वो भिन के रूप में नीचे है तो आप भिन खतम करोगे तो यह माइनस में हो जाएगा और एक चीज यहां से और समझ लो एक चीज यहां से और समझ लो बच्चा अगर यह ऐसा है हाँ अगर यह माइनस में अगर यह उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा खतम यह इतना हो जाएगा यह चीज को समझ के चलना में सूजीत passaनскा टश्युक्रारा समंझमें राज विसाल सिंग समझ में आ रहा है ना इस आरहना किसी को कोई समस्यवेगाहे तो बतांकी चापि परिशानी इसमें तो बताओien जालती बोलो है नो ताप लो फटा फट चलो आसीस अनीस दिख्षा एजुकेशन गेमिंग हिमानसु मुकेश भीजय ठीक है देखिए जो टाइम से जुड़े होंगे उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी जो लेट लपेट आएंगे ना उनको बड़ी मुसीबत होगी तो उनके हमारी जो है ना प्जोस करो फटाफट देखो यहां पर इच्थम लोग बताओंगा मैं नहीं बताओंगा अगर पढ़ना चाहते हो तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब और रड़िलों प्यारा के पावर एक बटा दो है इंट कलर में दिख रहाए या आप एसे लिए नीचे है यारा का पावर एक बटा कर देती मतलब एक बच्चा 15 जातों है गहाते घड़ जाती मैंने बताया है आधार समान हो तो भाग करने साइब करने जाती है है मा't और यह सार का निया da हावर ही क्याइनल में हो जायागा 11 पराबर 11 पर 1-2 क्यूंआüm अ है मैं सही लिखा रहा हूं कि नहीं गलत हो गया यार कहां से गलत हुआ यह एक मिनट रुख जांगे अब यहां पर चार बचेगा यह कि मैंने क्रास मल्टीपल किया था तिरच्छा गुड़ा किया था न को हो गया जल्दीसे इसको लिख लो अगर इसमें किसी को कोई परेसानी है तो बतार दो रिख़ो अगर आपको भिन हल करना नहीं आता फ्रेक्शन नहीं आता छोटी-छोटी तब फिर मज़ा नहीं आएगा जल्दी करो फटा फट हो गया हो गया नरेस हारा समझ में हरीस जल्दी बोलो छाप लिए चलो छापो मैं सामने से हड जाता हूं जल्दी करो चलो अगला इसमें का नेक्स्ट पार्ट देखो ध्यान से भाई प्रांजल तिवारी आरा समझ में के चंद्रमा सिंग यादो आरा समझ में तब को समझ में आ रहा है चलिए तो अगला बढ़ते हैं आगे की तरफ में अभिसेख बिजय संकर बिसाल चाप लिए चापने में तुम बहुत तेज हो बेटा चाहे तुम्हें समझ में आये या ना आये लेकिन चापने में तो तेज हो चलो देखो अगला इसमे का लाश्ट पार्ट इसमे का लाश्ट पार्ट है बेबन का पावर वन अपान टू इंटू एट का पावर वन अपान टू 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 चैनल जो सब्सक्राइब नहीं करे होंगे वो कमे कमेंट नहीं कर पाएंगे जलो जल्दी करो जो नहीं कमेंट कर पा रहे हैं वो सब्सक्राइब कर लें ठीक है चलो जल्दी करो देखो इधर साइड में समझो इसमें क्या है आधार अलग-अलग है ना बेटा ये में तुम्हें गातां का नियम बताया था ये तुम्हें बताया था बेटा ये बताया था ना बच्चा बोलो बताया था ना बताया था ना इसमें आधार अलग-अलग है गा आपस में जाता है जाएं तो इसमें भी नायते वह musun भी इंसे हो जाए और यह बचारए अलग हो जाएंगे कर नह RJ तरब चलो जल्दी करो फटा फट तो मैं बार बार फिर से बता दूँ जो सब्सक्राइब नहीं करें हैं उनका कमेंट नहीं आएगा मैं कमेंट देख रहा हूं फॉन में बहुत से बच्चों के ठीक है चलो प्रंजू देवी आरासं में रगवीर कुमार सब को समझ में यह ना बच्चा फ्रफभी यह थेख है ठीक है यह संब्सक्राइब न ओच्छा अर लो चलो मैं साइड हो जाता हूं यह मुख नीयम है घात आँख का अगर आधार अलनलग है घात बराबर है तब इसका नियम है कि जो आधार है उनका गुड़ा हो जाएगा और घात बाहर लग जाएगी ब्रेकट के बस यह नियम है ठीक है तो अनी देवल समझ में आ रहा है पूनम सिंग काजल पलराम गुर्जर रभी संकर चिराग सबको समझ में आ रहा है तेज सिंग चलो ठीक है तो बच्चा यह खतम हो गया इकसरसाइजी खतम हो गई पूरा चैप्टर है खतम हो गया तो क्या टाइम बहुत ज़्यादा बचाये का भी अब अच्छा नहीं है का है में अभी अर खतम हो गया खतम हो गया अब मैं तुम लोगों से कुछ कुश्चन पूछूंगा यह चै करो तो तीया परते को वस्तविक संख्या तीया पर मियसं होती है बोलो हाय नहीं कल पहुतagon पढ़ाएंगे नया चैप्टर पाइंगे अब आज आपका य traded खतमी हो गया पूरा पहला exercise का सारे question सारे part हो गए जो बच्चे इसके पीछे का नहीं देखे बच्चा देख लो पीछे का सब पढ़ाया गया है चैनल पे वीडियो उपलब्द है सारा class playlist में जाओ वहाँ पे तुम्हें मिल जाएगा सब देख लेना ठीक है हां समझ रहो ना प्लेइलिस्ट में जाओ वहाँ पे सब मिल जाएगा पूरा देख लो अच्छे से पढ़ लो है कि समझ गए चलो चलो देखो तो बच्चा यहां पे मैं क्या बताने वाला हूं मैंने कहा कि एवरी रियल नंबर मतलब परतेक वास्तविक संख्या जो है क्या वो पर्मिय होती है बताओ हाँ या नहीं अनन्द अनिवर्ड हंसराज तरुन विश्टर फरफेक्ट मनुराजपूत रितिक अर्स ठीक है बेरी गुड नहीं गलत है परतेक वास्तविक संख्या पर्मिय नहीं और बराबर हिस्सा होता है ऐसा नहीं फलाने को सब दे दिया अगले को जुर्रे रख दिये से नहीं होने वाला है समझ रहो हूं में पीछे का जो पीछे अब तक पढ़े वो बच्चा उसको थोड़ा रिपीट करना हो समझो ऐसा इसलिए है क्योंकि जो वास्तविक संख्या होती है वह बेटा पर्मीय कोई भी चीज में कुछ अच्छे होते हैं कुछ बुरे भी होते हैं इसका मतलब नहीं किसा अच्छे ही हैं ले बहुत सीरे साधी नहीं जैसे मतलब समझ घचा वी संख्या को बच्च को बबल रियल नंबरorm और यह दोनों को मिला के बनती है एक और कुश्चन अगला सुनो यह बताओ क्या परतेक रियल नंबर वो स्वरी रियल नंबर तुमारो गोली क्या परतेक रेफनल नंबर रियल नंबर होती है इसका जबाब दो हाई या नहीं क्या परतेक परमिय संख्या वाज तबी कसंख्या होती है मज़ा आ रही न तुम लोगों को बिल्कुल मुझे लग रहा है मज़ा आ रही नहीं सही बोल रहा हूं मैं ऐसी बात नहीं किसी को आप बोर्ड पर देखोगे अनलाइन देखोगे लाइब देखोगे टीबी में देखोगे आपको लगे का बड़ा अच्छा है यह बड़ा सीधा साधा लग रहा है बोला बाला हां ऐसे होता नहीं है लेकिए चलो तो जो परतेक रियल नंबर है मैंने यह पूछा उसका तो तुम लोगों ने बता लिया अब मैंने दूसरा सवाल पूछा क्या परतेक रेशनल नंबर एबरी रेशनल नंबर हार रियल नंबर क्या परतेक परमिये संख्या वास्तविक संख्या हो सकती है हाँ या नहीं हाँ या नहीं दिवम अंस प्यूस चिराग अमीना चेतन अदिती पूनम पूजा मोनिका परदीप सुजीद बहुत अच्छे बेरी गुड बहुत अच्छे जल्दी करो चलो मैं बताता हूं इसका अंसर होगा हा न इसका अंसर होगा हा बहुत अच्छे बेरी गुड देखो बच्चे मैंने कहा कि जो रियल नंबर स्याइख पूरा पूरा अब इसके अंदर क्या है राज्ज इसके अंदर लेकिन अगर मैं तुमसे पोछों कि उत्तरप्रदेश जो है वो पूरे भारत देश में मतलब है फैला है लेकिन अब राज पकड़ों के दो यह पूरा भारत है का नहीं तो बस ऐसे चोटा मोटा समझते चलो थोड़ा मोड़ा अच्छा रहेगा कि चलो कि तो यह हो गया मनोज सिंग बेटा फालतू का कमेंट ना करो हां यह रूपेश कुमार नालायक कहां से आगया भे तुआ निकल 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 भाई बलक करो इसको तो यह कहरा काजल नंबर दे दो बेटा तुम्हारा जिंदगी ना इसी में बिच जाएगा नंबर लेने में कुछ करोगे नहीं लाइफ में नंबर तो तुम्हें मिलेगा भी रुको में देता हूं जिको जिनको पढ़ना सिर्फ वही जुड़ेंगे यहां पर जिनको फालतू का काम करना वो नहीं जुड़ेंगे आपका कलास खतम हो गया मैं रिवाईज करवा रहा हूं जो मैं पढ़ाया हूं आज पाओ चलो आगे देखो है यह हो गया है आगे क्या था मुझे कुछ किताब खोलने दो तब मुझे समझ में आये बढ़ाया था क्या क्या बोलो अईसे लिखना है अब ऐसी धावंजा ये देखो बेटा पूडांग को बोलते हैं इंटीजर क्या बोलते हैं इंटीजर पूड संख्या का मतलब होता है हौल नमबर तो यह बताओ जो एवरीं इंटीजर है क्या वह होल नमबर होता है आदिती गुपता चिराग अंकिता सिंग तों भी रूपेश मनू मनोज बोलो कुछ तो बखो गलत सही कुछ तो बोलो पर तेक पूरांक पूर्ण संख्या होती है जितने भी गदहें बोल रहे हैं न उनके मैं क्या कहूं पीर ने दो थोड़ा सा बताता हूं भी रूप जाओ देखो बच्चा पर तेक पूरांक पूर्ण संख्या नहीं हो सकती है इसे समझ लो कि जो हमारे पीता जी के रिष्टेदार है नातेदार है वह सब हमारे रिष्टेदार हुए हुए न क्योंकि हमारे बाप के रिष्टेदार है लेकिन जो हमारे तुमारे रिष्टेदार है वह हमारे लोग के पापा के बाप के रिष्टेदार बनेंगे यह यहां से इनका जनेम होता है जहां से इनका जनम होता है यह उसके और बहुत पीफह रहता है जहां तक इनकी कोई पकड़ नहीं है कईसके बशege थो माननंतत होता है मतलब तुम ऐसे हैसे एक हजार इसे करके जाके 0 होगा तब इदर जाके यह प्लस 1 होगा और यह प्लस 2 होगा ऐसे डाट डाट यह प्लस अनंद तक होता है कमझो कहां तक होता है पुड़ांक का इंटीजर प्लस अनंद तक होता है माइनस अनंद से लेकर लेकिन बिटा जो ये पूर्ड संख्या इनका जनम ही 0 पे होता है यहां ये पूर्ड संख्या यहीं से सुरू होती है पूर्ड संख्या सिर्फ जीरो से ही शुरू होती है मतलब इससे पीछे से कोई लेना देना नहीं है पीछे से कोई लेना देना नहीं है पूर्ड संख्या से सिर्फ आगे से ही मतलब है क्योंकि पूर्ड संख्या की सुरू आते ही जीरो से होती है तो दादा अगर मैं तुम से सब्सक्राराइब देखें लिए लोगो अपने पिता जी को सींटार्ट संसित petals वहां अगर पढ़ाइद कीृता झार्वाली अब यह गड़ी तो बड़ी कठीन है इससे मोहबत करना सीख लो प्यार करना अच्छे से कंसेप्ट समझो मतलब समझो पूरा निचोड जैसे नीबू देखे हो ना पूरा नीबू लेके मुह में डालोगे न तो खा नहीं पाओगे मुह फट जाएगा लेकिन अगर नीबू कर रफ निकाल के पीओगे ने तो तुम्हें मिल जाएगा जो मिलना चाहिए पाकीज से मतलब नहीं है यहां पर हम तुमको रस रस दिला रहे हैं बस समझ रहे हो कि नहीं हां जो काम-काम का चीज है देखो देखो यहां पर मैंने क्या बताया आपको कि पूडांक जो होता है माइनस अनंद से पलफ अनंद तक होता है लेकिन पूर्ड संख्या जीरो से ही शुरू होती है हां यह अगर पूछा जाए क्या पूर्ड संख्या पूडांक होती है तो काओगे हां किवरी ऑल नंबर इंटीजर नंबर होता हैया है और इंटीजर के लिमिट है होता माईंत तक पुरंद संक्या भी वही तक होती ये सारे कंसेप्ट है जो आप लोगों को याद होने चाहिए वच्छा का यहाद होने चाहिए फिजा फातिमा कमेंट आ रहा है अतिती इंगलिस में बताएं इंगलिस में बतातो रहा हूं भाया पुडांग को इंटीजर बोलते हैं इंटीजर यहां से स्टार्ट होता है माइनस इंफिंटी से प्लस इंफिंटी तक होता है इंटीजर लेकिन जो होल नंबर होता है वह जी